नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आदित्य कुणर एस्टो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हमारा चैनल निशुल्क जोतिशे परामर्ष उपलब्द कराता है अपनी फ्री कंसल्टेशन पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें स ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी ही पहुँच जाए सिंग राशी दोस्तों फरवरी महीने में आठ नौ और दस आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी दोस्तों सिंग राशी वालों को आठ फरवरी से लेकर दस तारिक शाम तक के समय में सावधान वो सतक रह कारोबार का दिन दिन में 10 बसकर 20 मिनट तक तृत्या तिथी रहेगी उसके बाद चतुर्थी तिथी प्रारंब होगी पूर्व भारद्र प्रधा नक्षत्र रहेगा जिनके स्वामी ब्रेस्पति देव है चंद्रमाम आपके अस्टम भाव से भ्रमन करेंगे इस दिन आप का मान सम्मान बढ़ेगा अपने कारोबार से आपको फाइदा भी होगा अचानत धन लाब होगा लेकिन इस दिन आप किसी की मदद करने को तयार हो सकते हैं इस दिन आप अंजान लोगों पर जरुवत से ज़्यादा विश्वास ना करें किसी को भी ब्याज पर या उधार पैसे देने से बचे इन्वेस्टमेंट के मामलों सावधानी रखें लेन देन के मामलों में सावधान रहें दोस्तों नौ तारिक सनिवार का दिन दिन में बारा बचकर 27 मिनट तक का समय चतुर्थी तिथी रहेगी उसके बाद पंचमी तिथी प्रारंब होगी उत्तर भार इस समय में आपकी मेहनत बढ़ेगी। फिजूल के कामों के लिए शिंग राशी वालों को भागदोर करनी पढ़ सकती है। बहुत अधिक मेहनत करने के बाद भी आपको फल प्राप्त नहीं होंगे। कि निराशा आ सकती है। इस समय में आपके सोभाव में क्रोध बढ़ेगा। घर परिवार के सदस्यों के साथ आपके मन मुताव होने के संभावना है। आपको धैरिय वो शांत रहकर चलना पड़ेगा। यात्रा करने से आपको हानी हो सकती है। यात्राओं से आप बचे। हो सके तो लड़ाई जगडों से भी खुद को दूर रखें। दोस्तो दस तारीक रविवार का दिन। दिन में दो बचकर ग्यारा मिनर तक का समय पंचमी तिथी रहेगी। उसके बाद शश्ती तिथी प्रारंभ होगी। रेवती नक्षत्र रहेगा जिनके स्वामी बुद्ध देव हैं। बहुत अधिक खर्चे आपके इस समय में बढ़ सकते हैं। लेकिन कारोबार से अचानक आपको धन लाब भी मिलेगा। अपने काम से आपको फाइदा होगा। दस तारीक को सिंग राशी वालों के लिए इनकम बढ़ेगी। लेकिन आपके खर्चों में कमी नहीं आएगी। इस दिन आपके खर्च बहुत अधिक होंगे। मन में बहुत सी इच्छाए उत्पन होंगी। आपके बहुत सौक पैदा हो सकते हैं। जिस वज़े से आपका धन खर्च हो सकता है। कारोबार के लिए भी इस समय में नया निवेश ना करें। आठ नो और दस तारीक को कोई भी नया काम का सुरुवात ना करें। इस समय में कोई भी बड़ी जिम्मेदारी वाला काम ना पकड़े। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करे साथ ही कॉमेंट बॉक्स में जैश्री राम लिखना ना भूले धन्यवाद दोस्तो